बुधवार की सुबह EKMA बाजार व आसपास के ग्रामीण इलाकों में हुई झमाझम बारिश से मौसम सुहावना हो गया है। वहीं हाल ही में EKMA बाजार में निर्मित EKMA-TAJPUR संपर्क सड़क की ऊंचाई अधिक कर देने और अभी तक सड़क के दोनों किनारों पर फुटपाथ का निर्माण नहीं कराए जाने से जल भराव व कीचड़ का साम्राज्य हो गया है, जिसके चलते EKMA बाजार में आवश्यक सामानों की खरीदारी करने के लिए पहुंचने वाले राहगीरों के अलावा पैदल, दुपहिया व चारपहिया वाहन चालकों को भी बाजार में पहुंचने और घर लौटने में काफ़ी परेशानी हो रही है। सड़क पर कीचड़ और फिसलन के चलते दिन भर लोग गिरते और चोटिल होते नजर आए। वहीं EKMA नगर पंचायत के विभिन्न वार्ड मोहल्लों में वर्षा जल की निकासी की समुचित व्यवस्था नहीं होने के कारण जल भराव भी हो गया है। इस संबंध में नगर पंचायत वासियों का कहना है कि पहली बरसात में नगर पंचायत EKMA की स्थिति ऐसी है तो पूरे बरसात के मौसम में स्थिति किस तरह की होगी, इसका सहज ही अनुमान लगाया जा सकता है। बताया गया है कि नगर पंचायत है कहां, बाजार के पाँच वर्षों का कार्यकाल पूरा हो गया है। अभी चुनाव कराने संबंधी कोई विभागीय तैयारी भी नहीं हो रही है। इस बीच नगर पंचायत के कार्यपालक पदाधिकारी का आरोप है कि उनका निवास मुख्यालय में नहीं, उनके कार्यालय अनियमित आने के कारण यहां का समुचित विकास कार्य प्रभावित हो रहा है।
कि DN DAY NEWS के माध्यम से अब आप पल पल की खबरों से रहेंगे अपडेट। इसके साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर ले और वीडियो अच्छा लगने पर लाइक और शेयर जरूर करें।